Hello everyone, this is Anirudh Walia and once again welcome to my YouTube channel और मैं Anirudh Walia आपके लिए OneShot Series में जो नया पीपलों का ग्रूप लाया हूं That is Group 14, that is Carbon Family को आज अपन OneShot में पढ़ने वाले हैं पचोवन देखी पॉइंट्स, Exceptions और हर एक्जाम पॉइंट्स इसे काफी इपॉर्टन आई यह पटाफट से करते हैं Start, यदी मैं Group 14, यदी मैं Group 14, Carbon Family की बात करूँ तो जो Elements अपनों को नजर आते हैं Group 14 में जो भी Notes में दूँगा, हमको Please अपनी Notebook में पटाफट से लिखते रहना, Elements है Carbon, Silicon, Zermanium, Tin and Lead These are the Elements जो अपनों को नजर आएंगे, सबसे Important है Order of Catenation, Self Linkage Tendency, सर हमें तो पता है कि Carbon बहुत शांदार Catenation Property रखता है, तो Carbon की Catenation Tendency सबसे बढ़िया, Then Silicon, Carbon याद रखना की Group 1 में, अपने पुरे Group में सबसे बढ़िया Catenation Tendency रखता है, सबसे ज़्यादा इवन, Carbon, Silicon, फिर Germanium, Oil, Tin, Lead तो बहुत पूर Tendency रखते हैं, में ली क्या है Carbon और Silicon वाला Order अपनों को याद रखना है, नई अब आगे बात करते हैं कि Allotrops of Carbon, Carbon की तीन Allotrops अपने को देखने को मिलेंगी, कौन-कौन से, सब्सक्राइबंड ग्रेफाइड और बखमिंस्टर फुल्री तो Allotrops of Carbon, Allotrops of Carbon पे चलते हैं, यहाद रखना जो डाइमंड है, डाइमंड शांदा डाइमंड जो हाइविडाइशन रहेगी, वो SP3 जे इमेंस अक्सर पूछ ल फुल्रीन भी जो फाइबरिजेशन रखेगा, SP2 ही रखेगा, के दनी सी बात पने को याद रखेंगे, और डेंसिटी ऑफ डाइमंड इस ग्रेटर देंसिटी ऑफ ग्रेफाइट, अगें इंपॉर्टन पॉइंट, ग्रेफाइट जो है, इलेक्रिसिटी कर सकता है कि यह ए कि कुछ तो 5 मेंबर रिंग है, कुछ 6 मेंबर रिंग है, सर अक्सर भूल जाते हैं कितने 5 मेंबर, कितने 6 मेंबर, और यह तो आप नहीं हूल होगे देखना, C60 है, ठीक है, सर कुछ 5 मेंबर रिंग है, कुछ 6 मेंबर रिंग है, always remember इनका product of 120 करतो, मतलब, सर इंटू 12 करना पड़ेगा, इंटू, कितना करना पड़ेगा, इंटू 20 करना पड़ेगा, और कितना करना पड़ेगा, और यहां पर simply इसको तो मैं 12 से multiply कर देता हूं, इसको 20 से multiply कर देता हूं, इसको चलो 60 देते हैं, यानि सर 5 मेंबर जो रिंग है, वो कितनी है, 12, और जो 6 मेंबर और 20 कितनी है 26 मेंबर रेंग है कि इतनी सी बात हम याद रखेंगे इतनी सी बात यदी हम याद रख लेंगे तो अपना काम चल जाएगा याद भी अखेसकते हैं कि इसको कर रहा हूं कि के अंदर त्वेल फाइफ मेंबर रिंग फाइफ मेंबर रिंग प्रोड़क्ट 60 का मिल्टिपलाइज बोना चाहिए और 26 मेंबर रिंग है क्या पूंको इतनी सी बात दिमाग के रखेंगे आए कारेक्रम को और आगे बढ़ाती हैं लिए ठ्र्मो डाइनमिकली थर्मो डाइनमिकली कूंज अदास्तेवल गार्वन का फों एलिडयाकर फिंपल्यक्ट ओर गरत्विट इस बुड़ाइब का इसमोर स्ट्रीव बाहिके रिंग हिन पर दिम्टर्वालएन अव्डर्म गरतिया को डाइमंड की फॉर्म जो है वो जादा स्टेबल नहीं है ग्रेफाइट थर्मोनेटमिकली ज्यादा स्टेबल है आगे बात करते हैं जो गृप फूटिंग ए प्यारा मेटलाइड चरिप्यारा मेटल चर्मेटियंड इस तो आरراम मेटल चनि एधनिटी वातों स्टीने में मेटलं इस सच कोई exception यहां देखने को अपने को नहीं मिल रही होगी जो रेगुलर ट्रेंड्स हैं वो फोलो कर रही होंगे इंपोर्टेंट पॉइंट जो इनर्ट पेर इफेक्ट से आता है वो देख लेना काफी इनर्ट पेर इफेक्ट गुरूप 13 ने भी बताया था फिर बताना चांगा गुरूप 13 के रिगार्डिंग सेम वीडियो में अप्लोड कर चुगा हूं मेरे व्योट्यूप चैनल पर आ इन्क्रीज करते हैं यारी जो लेड है जो लेड है प्लस टू में रहना पसंद करता रहा है हों इतने सी बादिमाग में पर आई अब कुछ कहानी पर बात करते हैं कुछ chemical properties, कुछ chemical reactions के बारे में कहानी को start करने जा रही है start कर रहे हैं very very important basic point से chemical properties the very first जो है reaction with O2 oxygen के साथ कैसा reaction करता है और यह सर सारी दुमिया को पता है कोई भी element E है oxygen के साथ react करके oxide बनाता है जैसे CO2, SiO2, GeO2 ठीक है सर यह तो हो गए dioxide यह कहा है dioxide सरी monoxide बनाते हैं हम दे सुना है अच्छा carbon monoxide अरे बिल्कुल सुना है बिल्कुल सही सुना है अब फिर अरे इनका nature जाननो तोड़ा सा nature इनका प्राशा तीखा है भड़की ला है सर, CO2, SiO2, GeO2, SnO2, PVO2 हाँ, यह oxides आप बनाते हैं बिल्कुल हम यह oxides बनाते हैं तो बच्छो याद रखना कि पहले तीनो जो है acidic oxides हैं और लास्क वाले दो विचारे हमारे amphoteric है amphoteric वाले एक्सर वो गूशता है याद याद रखना SnO2 and PVO2 are amphoteric oxides वहीं इन बिचारों का monoxide देख लेते हैं carbon monoxide, silicon monoxide germanium, tin and lead सरीन का nature कैसा है आई तो बात कर लेते हैं मच्छो इन का nature carbon monoxide is neutral oxide, SiO is unstable, यह तो बिचार वहुत अंस्टेबल है this is acidic and again last दो वाले क्या है amphoteric amphoteric इतनी सी बादिमाद पर रखेंगे oxides और monoxides यह कहा है basically monoxides बोलो इतनी सी बादिमाद पर रखेंगे हर वो चीज बताता चलूँगा जो आपको काम आएगी कारेक्रम को आगे बढ़ा रहा हूँ अगली reaction है reaction with N2 reaction with N2 nitrogen के साथ क्या कमाल है important J में से पूछांगे है carbon solid O2 plus N2 के साथ react करके जो बनाता है CO plus N2 बनाता है which is nothing but known as producer gas producer gas की नाम से जाना जाता है चलेगा सर इतनी सी बाद अपने को चलेगी आईए बात करते हैं आगे सर यह भाई साथ तो इसके साथ reaction with water भी कर दो आप लगया आये तो reaction with water कर देते है reaction with water में होता क्या है सर हमें पता है carbon है ना जो H2O steam के साथ मिलकर हमारा जैसा compound बनाता है carbon monoxide plus H2 gas and the name of this combination is simply water gas J मिन्स 2019 J मिन्स 2019 में पूछा था water gas क्या पता इस साल producer gas पूछ ले तो इसलिए B alert कि आपनों को पता लग गया पता लग गया steam के साथ ही reaction होगी generally steam के साथ ही reaction होगी काने तों को आगे बढ़ाने जा रहा हूँ reaction with water में हो देखना कमाल in general element E है वो H2O steam के साथ जो reaction करेगा वो यही बनाएगा सिलिकन जर्मेनियम एंट लेट रेक्शन नहीं करता है next important point next important कारणावा देखना रेक्शन होगी एक्शन होगी एक्शन के साथ carbon हूँ silicon हूँ जर्मेनियम हूँ इन तीनों भाइसाब को dilute HCL के साथ रेक्शन करवाओगे ना तो गएंगे आरे dilute HCL तिरी क्या मजाल जो हमसे रेक्शन कर ले तु जा अपनी जिंदिकी जी ले हम तेरे साथ कोई कंपाउन नहीं बनाएंगे खड़ाओ कोई एक्शन नहीं करता बेचाड़ो ओहो इतना घमट आ गया एकशेट चेंज करो एकशेट चेंज करों देखते हैं कैसे रेक्शन नहीं करता पर सर्फ लेड बोलता है लेड बोलता है रहे मैं तो सरीफ साथ महीं हूँ मैं तो HCL के साथ रेक्शन कर लूगा पट मुझे Concentrated HCL के साथ रेक्शन करना है PVC बनाऊंग और H2 कर दूगा तो कार्वन सिलिकन जर्मेनियम बोले अरे भाई तू तो बहुत विकार निकला हम सब डाइलूट के साथ रेक्शन करेंगे हमने नहीं बनाने निकला तूने से Concentrated HCL लिया और रेक्शन कर दिया और कर्दारी कर दिया दलत बाट है फिर वो बोला कि अरे तूं Concentrated की क्या बात करते हो हम तो सब्सक्राइब करते हैं अब यह बात यहां तक चलनी पाई यह बात ग्रुप के जो एक जो मुख्या उपता है जिसे आपके घर में सबसे बड़े जो हैं जिसे आपके दाला जीदा दीजिए वह में जेटर है इसे तरह यह बात है ना उसको नहीं अच्छी लगी कारवन फैमिली के जो में लिटर हैं कारवन को लया तुने लेट गंतारी किये तो नहीं है तो तो एसी के ऐसी तैसी करता हूं और मैं रियक्षिन पता किसके साथ करूंगा वाले तू देखता जाओ और आस करता है HNO3 के साथ, कों से HNO3, hot and concentrated, और जए compound बनाएगा, वो ऐसा compound जो जिंदगी में नहीं सुना होगा, सिरफ याद अदना है product, वो गएगा, याद ही कि दुनिया हमें, हर बेंजिन की, हर हाइड्रोजन को खटा कर COH, COH, COH बनाएगे, याद रखेगा, अच्छा, ये बात है, हाँ, बिलकुल ये बात है, करेक्रम को आगे बात करें, आए, ये याद रखना है, ये प्रोडेक्ट इंपर्टन है, फिर मत कहना कि कार्वन भाई साब कैसे प्रोडेक्ट बना लेते हो, करेक्रम को आगे बढ़ाने जारें, देखना, अब बेस के साथ रेक्शन की बात करते हैं, अब बेस के साथ बात की, अब बेस के साथ बात करते हैं, कार्वन जनली बेस के साथ रेक्शन नहीं करता है, ठीक है, वहीं सिलिकन कर लेता है, बेस मतलब एने वेज, एने वेज प प्लस एच्टू गया सिंप्ली इको ने कार्बन करेंगा नहीं सिलिकन निकल लिया बना बचा और लेड जर्मेनियम नहीं करता भी यह कैशनी सी बात में दिमांगे रखेंगे इस साथी बहिया मैंने आपको 10 से 15 मिनट में इस आयो पानन तो आया होगा बच्छों सीम मैंने ब या एक्जान पास है जो कहोगे वो पढ़ा देंगे शर्त एक है कि मुझे बता दो कि सर यह पढ़ाओ मैं आऊँगा पढ़ाओंगा आईए करें बढ़ाते हैं बात करेंगे अब कार्बन मोनोपसाइड की कंपाउंस की स्टड़ी करते हैं अब कुछ बात करने चाने अच्छा और जो फॉर्मीक एसिड लगवड वाला इसको सिंप्ली सिंप्ली शिम्प्ली थ्री सेवंटे थी केल्विन पेंगी करो इन प्रेजंस ऑफ कांसेंट्रेटिड एच्ट्रेटिड एजन्ट है तो इस बेचारे से वाटर निकाल दो सर यानि दो हाइड्रोजन निक और एक हाइड्रोजन घतम तो सर वाटर प्लस सी यो गैस बच गई दिखा कंपाउं फॉर्मीक एसिड से भया पानी निकाल दो फॉर्मीक एसिड से पानी निकाल के कारवन अनुक्सारे बना दो दिग्या दिग्या सर दिग्या और क्या करें अगी एक्शन वाग करता हूं सबस्ट्रौज सी चुच दम्ने लुक्से वाटर निकाले कालो वाटर निकालने को धैक्च यो फॉर्मीच वाटर निकालने का मतल। यह रहा CO2, लिख दो प्लस CO2, अब क्या करें, क्या करें, सर यह रहा CO, बन गई reaction, लिख दी reaction, जार सर आपने तो यादी नहीं करवाई, direct reaction लिखना सिखा दिया, हाँ बच्चो, direct लिखना reaction सिखा दिया, कारेक्रम को आगे बढ़ाई, हाँ सर आगे बढ़ाओ, मचे दिलाओ, आईए बच्चो, तो अगली method of preparation देगना, आप लोग इस के लिए पर, सर अभी आप थोड़ी दे पहले पताए था, एक पताए था steam gas या प्रोड्यूजर गैस याद रहेगी, अच्छा H2 के साथ तो अपन वाटर गैस, चल्ब तो पहले वाटर गैस ले लो, वाटर गैस मे तो हम carbon monoxide बना सकते हैं, बिलकुल बना सकते हैं, आगे बात करते हैं, it is a poisonous gas, it is a poisonous, colorless, odorless gas, कुछ reaction, यह reaction की चर्चा के बने जा रहे हैं, आनंद तो आ रहा है, कोई बच्चा है साथ तो फिल नी कर रहा साथ, हम बोर हो गई, अरे बोर मत हो ना, वाली है सथी क्लास में, पड़ी हाँ, पड़ी हाँ, यह reaction, सर हमने एक reaction ही आदे, बता देंगा, अरे, बोलो सामाहिए, की हो, सर कार्बोनील कंपॉंड निकल की carbon, यह, कार्बोनील के साथ, रेक्शन करवाई थी, और NICO, बनाया था, कार्बोनील, निकल, टेक्ट्रा कार्बोनील, अरे भीया, बिल प्रीट करवाकर आयरन विचारे को हमालग ले जाते हैं और सी रोटतों निकाल देते हैं बाहर हुआ क्या सारे सारी दुनिया को पता था कारबन मुनौपस जहरी लिगयर्श है तो आयरन ऊक्षाइड बोला ऐसे तुम तुम सारी दुनिया में जहर पहला दोगे तुम्हारे जैर्बो खतम करना पड़ेगा मतलब तुम्हारे साथ अब हम करेंगे एक डर्वी पहले कारव मुझा अरे भहिया पता नहीं क्या कर देंगे है हम तो है प्लसति वाले चलए और तुम्हारे उत्धार कर जाएंगे तुम्हारे पास में फैला रहे हो गंध की तुम्हों के बंचा देंगे थैंगे बाए वाइवा इस भाई और बंथ बनारे वाई आईजे इस बनाने खत्म करने की सिलसिले में कारिक्रम को आगे बनाते हैं अगला ह Правी कंपाॉंन करने जा रहे हैं वह है हमारी प्यारी कार्वन मोनोकसड गैस मोनो तो है पढ़े लिह बनती कैसे हैं सर हमको एक रीएक्शियम बता यह बता देए सांध अपने करते नुक्ता हैं अपने काई अजिस प्रेक्षन करते हैं तो सी यो टू गैस प्लस हट्व लिक्विड बनता है अले वाओ शेयों फूट बहुति शंदार बहुति शंदार सार अब क्या करें अब कुछ उसकी पॉपपटीज देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टन चीजे देख लेते हैं हाला कि बहुत ज़्यादा रिएक्शन्स नहीं हैं कार्वन मोन की कार्वन डाई ऑक्साइड के रिगारी बट इतना अपनों को दिमाग में रखना है एक और मैथ 6H12 O6 वीच गुलवकोस बचारे को अपन फर्मेंटेशन करके अपन क्या बनेंगे यहँपर सिंप्री इल्कोहल बनाएंगे इथाईलेलिपकॉस टू मोल सोफ इताइल अलकॉहल प्लस इथाईलेलिपकॉस यह लूगोस बढ़ारी यह बितनी चीज़ बात रिखेंगे इड पानी में डालने कर क्या बनता है H2CO3 एक एक एसिद बन रहा है कार्बोनिक एसिद हैंस इसन एसिदिक औक साइड के इतनी सी बाद में आख रहेंगे एक और कंपाउंड देख लेगा जिसको थोड़ा सा जीब सा नाम रहता है स्ट्रक्चर लोग को दिक्कत करती है C3O2 नेम रहें दिदल कंपाउंड इसको थोड़ा से इंपोर्टेंट है इस इस दा-ट्रक्चर ओविल्या रिखी जितना पोड़िक ब्रुटीट चार्ज इतना पोजिद बरांगर रखेंगे बनों कहतं है ना नेक्स्ट और एक छोटी चीज है यहां पर जो ग्रूप पोटीन से रहते हैं वह बता देते हैं आपको लगें लगें हाथ क्योंकि बताई रहे हैं तो सारा कंटेंट आपको देवी भी या बेस्ट तरीके से जो एक अपने पास एसा योट हो है ना एसा योट है इसमें सि लिए इसलिए इसलिए चार बनाता है एस पीठी है बोलो कि इतनी सी बादिमाग में रखेंगे तो इतना सारा बात यह यह आप दिमाग में रख लेंगे तो आपका काल चल जाएगा और आप शंदा तरीके से ग्रूप 14 के सारी सवालों को कर सकती हैं बोलो है ना उमीद कर पसंद आया होगा वन शॉट में सारे आसपेक्स बताने की कोशिश की है और यह चैनल पसंद आ रहे है टीचिंग पसंद आ रही है निरुदवालिया का स्टाइल पसंद है और अध्वालिया को पसंद करते हो तो चैनल को दरूर सब्स्ट्राइब कर लेना बगल में एक नो प्लीज चैनल पर चैनल से और बस ऐसे उसक्राथे रहना थैंक्स वाचिंग इस एंटार वीडियो गड्रेस यॉल वीडियो बाई बाई टेक्र